हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद ADANI समूह को जबरदस्त झटका लगा। उतार चढ़ाव के बीच गौतम अडानी ने एफपीओ वापस लेने का जब ऐलान किया तो साफ कर दिया कि निवेशकों का हित उनके लिए सर्वोच्च प्राथमिकता है और उसके साथ किसी तरह का समझौता नहीं है। हालांकि इस पूरे मामले की कांग्रेस समेत सभी विपक्षी दलों ने जेपीसी जांच की मांग संसद में की, लेकिन सरकार ने साफ कर दिया कि किसी व्यक्तिगत शख्स के खिलाफ जेपीसी जांच कराने का प्रावधान नहीं है। लेकिन इन सब के बीच कांग्रेस के कद्दावर नेता ने पूछा कि आखिर वो कौन केंद्रीय मंत्री जिन्होंने गौतम अडानी को बचाने के लिए पांच से छह बिजनेसमैन को गौतम अडानी समूह में निवेश करने का अनुरोध किया था। कांग्रेस ने किए तीखे सवाल। कांग्रेस ने सवाल किया है कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद ADANI एंटरप्राइजेज के शेयर गोते लगा रहे थे, तो क्या उस वक्त उन्हें बचाने के लिए LIC, State Bank of India को उनके फर्म में निवेश के आदेश दिए गए थे। जयराम रमेश ने कहा कि ADANI के शेयर के मार्केट प्राइस में इशू प्राइस की तुलना में गिरावट के बाद भी LIC, SBI life insurance companies, SBI employee pension fund ने निवेश किया। उन्होंने पूछा कि क्या एलआईसी और एसबीआई को करोड़ों भारतीय निवेशकों के हितों की कीमत पर ADANI समूह को बचाने के निर्देश दिए गए। उन्होंने कहा कि देश में इस हम ADANI के कौन हैं सीरीज चल रही है।